दोस्तों, फ़िलहाल अगर दुनिया में देखा जाए तो तीन देशों के तरफ़ से ही फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों को डेवलप करने में सफलता मिला है, जिनमें अमेरिका जहाँ पे सबसे आगे है तो वहीं पे अमेरिका के बाद रशिया और चाइना है। और दोस्तों, कई सारे देश ऐसे हैं जो फ़िलहाल फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों का डेवलपमेंट कर रहा है, जिनमें भारत का नाम भी शामिल है। भारत के अलावा अगर देखा जाए तो टर्की के द्वारा भी एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को बनाया जा रहा है, जिसे कि टर्की के तरफ़ से हाल ही में ही रोल आउट करते हुए इसका नाम भी कान फाइटर एयरक्राफ्ट रखा गया। और दोस्तों, अब बताया जा रहा है कि December महीने में मतलब इस साल के समाप्ति से पहले टर्की अपने फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट का फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम देगा। और दोस्तों, टर्की के में आयोजित एक एग्जीबिशन के दरमियान जहाँ पे टर्की के कुछ अधिकारियों के तरफ़ से अपने फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को लेकर इन बातों को रखा गया तो इसी के ही साथ साथ अब एक सवाल बन रहा है कि भारत के जो फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट है, वो अब कब तैयार होगा? क्या AMCA एयरक्राफ्ट भी तेजस एयरक्राफ्टों के जैसे ही डिले होगा और क्या भारत फिर से एयरक्राफ्टों के मामले में अन्य देशों से पीछे ही रह जाएगा। दोस्तों, हाल ही में ही टर्की के जो एरोस्पेस इंडस्ट्री मतलब टर्किश एरोस्पेस इंडस्ट्री के जनरल मैनेजर तमिल कोटल है, उनके तरफ़ से एक टेलीविज़न प्रोग्राम में बयान देते हुए बताया गया है कि टर्की के डोमेस्टिकली डेवलप किया हुआ फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट मतलब कान एयरक्राफ्ट December महीने में टर्की के आसमान को छुएगा। और उनके द्वारा एग्जैक्ट डेट का ज़िक्र करते हुए बताया गया है कि टर्की के तरफ़ से असल में सत्ताईस तारीख को इन एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट को लेकर चुना गया है मतलब सत्ताईस December के दिन ये एयरक्राफ्ट अपना उड़ान भरेगा। और उनका ये भी कहना है कि पहले जो प्लान किया गया था मतलब इन एयरक्राफ्टों को लेकर टर्की जो पहले फ़र्स्ट फ़्लाइट का प्लान किया था, उससे करीबन पांच साल पहले ये एयरक्राफ्ट अपना उड़ान भर रहा है। अब दोस्तों सत्ताईस तारीख मतलब सत्ताईस December को चुने जाने के पीछे भी एक कारण है, जिसमें बताया जा रहा है कि 1919 साल के 27 December के दिन ही टर्किश रिपब्लिक के फाउंडर मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क और उनके सैनिक अंकारा आए थे। और उसके बाद से ही टर्की में इंडिपेंडेंस के मूवमेंट चला था और बताया जाता है कि उसके बाद ही टर्की को एक इंडिपेंडेंट टर्किश रिपब्लिक बनाया गया था। अब दोस्तों 27 December का महत्व टर्की के अंदर तो काफ़ी अधिक है और उसे ही सेलिब्रेट करने के लिए टर्की के एरोस्पेस इंडस्ट्री के तरफ़ से 27 December 2023 के दिन असल में कान एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट को लिए चुना गया है। जबकि दूसरी तरफ़ दोस्तों तमिल कोटल के तरफ़ से अपने बयान में यह भी बताया गया है कि इन एयरक्राफ्टों को असल में जो टर्किश इंजन है मतलब टर्की के द्वारा निर्माण किया हुआ जेट इंजनों से लैस करके फ्लाई करने को लेकर साल 2028 को निर्धारित किया गया है, लेकिन उनका आशा है कि ये काम भी समय से पहले पूरा होगा। फ़िलहाल दोस्तों अगर देखा जाए तो टर्की के ये जो एयरक्राफ्ट है मतलब TFX या फिर कहे तो कान एयरक्राफ्ट में जिन इंजनों का इस्तेमाल हुआ है, वो असल में अमेरिकन ओरिजिन इंजन है। तमिल कोटल ने अपने बयान में ये भी बताया है कि कान एयरक्राफ्टों का प्रोजेक्ट मतलब टर्की के ये फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों का प्रोजेक्ट का शुरुआत असल में साल 2016 में हुआ था।
वहीं पे जब इन प्रोजेक्ट का शुरुआत किया गया था, तब बताया गया था कि टर्किश एयरफोर्स को साल 2028 तक इन एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जाएगा। पर दोस्तों, जिस तरीके से ये जो एयरक्राफ्ट है, ये साल 2023 में ही अपना उड़ान भर रहा है, इससे अंदाजा तो यही लग रहा है कि एटलीस्ट अमेरिकन जेट इंजनों के साथ इन एयरक्राफ्टों का डिलीवरी साल 2028 तक टर्की के द्वारा अपने एयरफोर्स को कर दिया जाएगा। अब दोस्तों, सवाल ये है कि टर्की के एयरक्राफ्ट तो अपना पहला उड़ान भरने के लिए तैयारी कर रहा है, लेकिन भारत का एयरक्राफ्ट कब बनेगा? मतलब भारत अपना AMCA एयरक्राफ्टों को कब तैयार करेगा? बेसिकली अगर देखा जाए तो पेपर में भारत के जो AMCA एयरक्राफ्टों का शुरुआत है वो साल 2009 में ही हो गया था, लेकिन असल में इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के जो प्रोसेस है वो एग्जैक्टली तेज रफ्तारी से साल 2018 से शुरू हुआ, जब भारत की तरफ से डिसाइड किया गया कि भारत एफजीएफए एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में और काम नहीं करेगा। पर पेन पेपर में टर्की के एयरक्राफ्टों से करीब करीब पांच साल पहले शुरू हुए प्रोजेक्ट में अभी तक भारत को उस तरीके का कोई प्रोग्रेस नहीं हुआ है जिससे कि एक बहुत बड़े माइलस्टोन के रूप में देखा जाए। अभी तक इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के निर्माण का काम शुरू नहीं हुआ है और फिलहाल अगर सबसे रिसेंट डेवलपमेंट को देखा जाए तो इसके प्राइमरी डिजाइन रिव्यू कंप्लीट हो चुका है और बताया जा रहा है कि इस डिजाइन रिव्यू के बेस पे जल्द ही, मतलब इस साल के अंत से पहले शायद कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के द्वारा इसका अप्रूवल और फंड को जारी कर दिया जाए, जिसके बाद एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों के निर्माण का काम होगा। दोस्तों, प्रोटोटाइपों के निर्माण का काम अगर इस साल तक शुरू होता है तो कम से कम दो से तीन साल एयरक्राफ्टों के रोल आउट के लिए और उसके बाद कम से कम एक साल एयरक्राफ्टों के फर्स्ट फ्लाइट के लिए है। मतलब अगर ये एयरक्राफ्ट बहुत जल्दी भी अपना पहला उड़ान भरता है तब भी साल 2027 से पहले शायद AMCA एयरक्राफ्ट अपना पहला उड़ान ना भर सके। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो भारत के AMCA एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम और टर्की के कान एयरक्राफ्टों के प्रोग्राम में काफी अधिक समानताएं हैं। और दोस्तों, ये मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि कान एयरक्राफ्टों को भी जिस तरीके से एक फॉरेन इंजन के साथ डेवलप किया जा रहा है और बाद में इन एयरक्राफ्टों में एक इंडिजीनियस इंजन को लगाया जाएगा और इन इंडिजीनियस इंजनों को भी फॉरेन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के साथ मिलकर टर्की डेवलप करेगा, उसी ही तर्ज पे भारत के AMCA एयरक्राफ्ट को भी बनना है, जिसमें सबसे पहले अमेरिकी एफ फोर वन फोर इंजनों का इस्तेमाल एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों में और मार्क वन वेरिएंटों में किया जाएगा, जबकि बाद में इसमें एक 110 किलोन्यूटन थ्रस्ट वाले इंजन का इस्तेमाल किया जाएगा जो भारत किसी विदेशी ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के साथ मिलकर बनाएगा और शायद ये ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर फ्रांस हो। अब दोस्तों, यहाँ पे अगर देखा जाए तो टर्की के जो एयरक्राफ्ट है ये इतना जल्दी बन पा रहा है और भारत का एयरक्राफ्ट बनने में लेट हो रहा है। इसके पीछे जो सबसे बड़ा कारण है वो है लैक ऑफ डिसीजन मेकिंग। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि भारत में जो भी प्रोसेस होता है वो काफी डिले होता है और ज्यादातर ऐसे प्रोसेस डिले होने के पीछे जो कारण है वो उच्च अधिकारियों के तरफ से तय समय पे डिसीजन ना लेना। हालांकि इसके अलावा करप्शन को रोकने के लिए भारत के अंदर जो कड़ा नियम है उसे भी ऐसे डिफेंस डीलों में डिले होने के पीछे एक बड़े कारण के रूप में देखा जाता है। और दोस्तों, जो पॉलिटिक्स होता है वो तो इन सभी चीजों को और मुश्किल बना देता है। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो टर्की के अंदर भी करप्शन कम नहीं है, लेकिन एक तरीके से आप कह सकते हैं कि टर्की के जो वागडोर है वो एक ही आदमी के हाथ में है, जिस कारण के वजह से डिसीज़न को लेना टर्की के लिए आसान है। हालाँकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो टर्की को भी एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में ज़्यादा कुछ एक्सपीरियंस नहीं है और टर्की का भी ये पहला एयरक्राफ्ट है, जबकि वहीं पे भारत अब तक एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में दो महत्वपूर्ण माइलस्टोन को हासिल कर चुका है, जिनमें साठ के दशक में मरुत एयरक्राफ्टों को बनाया गया था और अब तेजस मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को बनाया गया है। हालाँकि AMCA से पहले भारत अपने तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को भी तैयार कर लेगा। दूसरी तरफ़ दोस्तों AMCA एयरक्राफ्टों में जो ये लंबा एक डिले हुआ है, इसके पीछे एक कारण एफजीएफए एयरक्राफ्ट भी है। साल 2018 तक AMCA एयरक्राफ्टों के ऊपर ज़्यादा कुछ फोकस नहीं था, क्योंकि तब भारत का सबसे ज़्यादा फोकस असल में एफजीएफए प्रोजेक्ट मतलब रशिया के साथ बनाए जाने वाले फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट में था, जिसमें भारत आशा कर रहा था कि एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के बाद भारत को वर्क शेयर के अंतर्गत इतना टेक्नोलॉजी मिल जाएगा, जिससे कि भारत अपने AMCA एयरक्राफ्टों को बिना किसी मुश्किल के पूरा कर सकेगा। हालाँकि दोस्तों, तब भी आशा किया जा रहा था कि शायद इंजन के डेवलपमेंट को लेकर भारत रशिया के साथ ही काम करेगा, लेकिन साल 2018 आते आते भारत के द्वारा अपने डिसीज़न को इसीलिए बदला गया क्योंकि रशिया के साथ जाके भारत को ज़्यादा कुछ फ़ायदा होने वाला था नहीं। और दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक साल 2018 में जब भारत और रशिया के बीच में वर्क शेयर को लेके और इन्वेस्टमेंट को लेके सहमति नहीं हुआ और भारत एफजीएफए एयरक्राफ्टों के कुछ पार्ट्स को लेकर खुश नहीं था तो भारत इन एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट से संपूर्ण रूप से बाहर निकल गया और अपने खुद के फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को महत्व देना शुरू किया। और दोस्तों, उसके बाद ही एक्चुअली में AMCA एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के काम शुरू हुआ। हालाँकि अगर उसी हिसाब से भी देखा जाए तो टर्की को जितना साल लगा मतलब टर्की को भी करीब करीब सात साल ये अपने एयरक्राफ्टों को डेवलपमेंट करके और उसका फ़र्स्ट फ़्लाइट के लिए लगा तो वहीं पे भारत को भी लगभग उतने ही साल लगेगा अगर साल 2018 से सभी चीज़ों को कैलकुलेट किया जाता है तो। पर दोस्तों, यहाँ पे भारत और टर्की के एयरक्राफ्ट में काफ़ी अंतर है। भारत के जो AMCA एयरक्राफ्ट है, इसे फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्ट सिक्स जनरेशन के टेक्नोलॉजी के तहत बनाया जा रहा है। मतलब टर्की के एयरक्राफ्टों के मुकाबले में भारत में ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड और ज़्यादा क्रिटिकल टेक्नोलॉजी और एडवांस टेक्नोलॉजी होगा। तो वहीं पे आपको ये भी बता दूँ कि भारत के AMCA एयरक्राफ्टों में ज़्यादातर इंडिजीनियस पार्ट्स लग रहा है, जबकि टर्की के एयरक्राफ्टों में जिन पार्ट्स को टर्की के द्वारा लगाया जा रहा है, वो आइदर यूरोप से या फिर अमेरिका से इंपोर्ट किया जा रहा है। इवन टर्की जो इंजन को बनाने को लेकर रोल्स रॉयस जैसे कंपनी के साथ समझौता किया है, उसमें भी बताया जा रहा है कि टर्की को शायद उतना टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र और उतना इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को लेके मौका ना मिले जितना कि भारत अपने इंजनों के डेवलपमेंट को लेके चाह रहा है। भारत की तरफ़ से असल में अपने एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के साथ साथ अपने इंजन के डेवलपमेंट को भी इस तरीके से पक्का किया जा रहा है जिसमें कि बाद में कोई भी देश हस्तक्षेप ना कर सके, जबकि टर्की को शायद इस तरीके का बाद में हस्तक्षेप का डर इसीलिए नहीं है क्योंकि टर्की एक नेटो का एक्टिव एलाई है और नेटो के देशों के अंदर अगर टर्की के द्वारा एयरक्राफ्टों को एक्सपोर्ट किया जाता है या एक्सपोर्ट करने का प्रयास किया जाता है तो शायद टर्की के सामने इतना बड़ा चुनौती ना हो। हालाँकि हाल ही में टर्की को अपने टी वन हेलीकॉप्टरों के एक्सपोर्ट को लेकर एक मुश्किल आया था, जब टर्की के द्वारा इन हेलीकॉप्टरों को पाकिस्तान को एक्सपोर्ट करने का प्रयास किया गया था। और ऐसे में दोस्तों, भारत के सामने ऐसा कुछ मुश्किल ना आए, इन्हीं कारणों की वजह से भारत अपने इंजनों के डेवलपमेंट को लेकर काफ़ी अधिक सतर्क है। हालाँकि टर्की के एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट जो इतना तेज रफ्तार में हुआ है, इसके पीछे माना जा रहा है कि अमेरिका का हाथ है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट के दरमियान ही कई सारे ब्रिटेन और अमेरिका के कंपनी एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में मदद करना शुरू किया था। और रिपोर्ट में यह भी बताया जाता है कि अमेरिका के साथ टर्की के अनाकानी से पहले ही अमेरिका की मदद से एयरक्राफ्टों के डिज़ाइन को तैयार कर लिया गया था। और दोस्तों, एक तरीके से आप कह सकते हैं कि टर्की ज़्यादातर मतलब करीब करीब अस्सी प्रतिशत कंपोनेंटों को इधर उधर से इंपोर्ट करके एयरक्राफ्टों को बना रहा है। मतलब एयरक्राफ्टों के कंपोनेंटों के डेवलपमेंट का कोई चिंता नहीं है और ना ही इन एयरक्राफ्टों के इक्विपमेंटों को टेस्ट करके वैलिडेट करने का टर्की को कोई चिंता है। ऐसे में एयरक्राफ्ट तो जल्दी डेवलप होने वाला ही था, लेकिन भारत के एयरक्राफ्टों के जो डेवलपमेंट है वो भी थोड़ा डिले है और मेरा मानना यह है कि भारत को अपने एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट को एटलीस्ट अब और तेज रफ्तार करना चाहिए, जब भारत के पास ऑलरेडी तेजस मार्क वन और मार्क वन ए जैसे एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट का एक एक्सपीरियंस है। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के द्वारा साल 2027 तक अपने AMCA एयरक्राफ्टों के फ़र्स्ट फ़्लाइट को अंजाम देना संभव हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों, आज की इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।